In this video, we'll talk about KPIT. We'll try to cover company business model, what are the services, how strong company financials. At last, we'll cover company valuation as well as shareholding pattern also. So let's begin with about KPIT. Company की जो पेरेंट कंपनी है वो है KPIT technology limited. ये जो कंपनी फॉर्म हुई थी 2018 में फॉर्म हुई थी। बहुत ज़्यादा टाइम कंपनी को फॉर्म हुआ है नहीं। समझने की कोशिश करें, इसकी जो मैनेजिंग डायरेक्टर है as of now mister Kishore Patil ji हैं और जो इसका सिंबल है KPIT Tech के नाम से एज ऑफ now listed है या फिर ट्रेड होता है। इसके बाद अगर हम कंपनी की पूरी हिस्ट्री की बात करें, कंपनी किस तरह से फॉर्म हुई थी, कंपनी जो फॉर्म हुई थी वो तीन फेज़ में हुई थी। आप इस चीज़ को ज़रा ध्यान से ध्यान से समझिएगा। अगर हम यहाँ से शुरुआत करें, ये है इसका फर्स्ट साइकिल, तीन फेज़ में हुई थी। तो पहले फेज़ की अगर बात करें तो company was formed by three phase. यहाँ पर के पी एक KPIT technology and C K Birla group के बीच में ये एक बात चल रही थी, वहाँ से पहले मर्जर हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टेक्नोलॉजी 2019 के जनवरी में इनके बीच में मर्जर हुआ और इसका नाम रखा गया Birla soft limited. I am sure आप इस IT company के बारे में जानते होंगे। जनवरी 2019 में मर्जर हो चुका था इन दो कंपनीज़ के बीच में, लेकिन उसके बाद जो काम की बारी आई, दोनों कंपनी थोड़ा सा अलग-अलग काम करती हैं। देखा जाए तो मोटा-मोटा दोनों IT के फील्ड में काम करती है, लेकिन बिरला सॉफ्ट एक दूसरे के सेपरेट टाइप के आईटी सर्विस प्रोवाइड करती है। साथ ही में अगर हम बात करें KPIT, ये थोड़ा दूसरे टाइप की क्या है वो हम नेक्स्ट स्लाइड में समझने वाले हैं, लेकिन आप पहले ये देख लीजिए कंपनी बनी कैसे थी। तो ऐसे में जब दोनों जब ये दो कंपनी मर्ज हो गए, उसका नाम था बिरला सॉफ्ट लिमिटेड। एंड उसके बाद जो पहला काम है, यानी जो बिरला सॉफ्ट काम करती है वो IT division में करती है। और अगर हम बात करें जो KPIT है वो engineering and mobility solution provide करती है, ऐसे ऐसे IT service provide करती है अपने क्लाइंट्स को। दोनों IT में है लेकिन थोड़ा सा अलग है, आप इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए। वो मोबिलिटी और इंजीनियरिंग के सर्विस सॉल्यूशन देती है। उसके बाद क्या हुआ, जब दोनों नाम तो एक हो गया लेकिन एक ही नाम से कंपनी लिस्ट हो गई, लेकिन काम थोड़ा सा दोनों अलग थे। उसके बाद लेटर क्या हुआ, ये जो मर्जर हुआ था इसमें हुआ था डीमर्जर। यहाँ पे आप देख सकते हैं वापस से डीमर्जर हुआ और दो कंपनी बनी। एक है KPIT engineering limited which was later जो रीनेम कर दिया था KPIT technology, ये है एक। और दूसरा अगर हम बात करें बिरला सॉफ्ट, तो उसके बाद वापस से दो नाम हो गए और दोनों मार्केट में एज ऑफ now listed हैं। ये कंपनी लिस्ट हुई थी दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह में। उसके बाद बात करें, अब सॉरी 18 में तो एक कंपनी फॉर्म हुई थी, उसके बाद डीमर्जर के बाद ये कंपनी लिस्ट हुई। ये एक चीज़ था। अब जब ये डीमर्ज हुआ, पहले मर्ज हुए फिर डीमर्जर हुआ, इसके पीछे का रीज़न यही था, the main aim of the जो ये कॉम्प्लेक्स हो चुका था दो बिजनेसेस के बीच में, इनको सेपरेट रखा जाए। आईटी के जो काम है उसको सेपरेट रखा जाए, उसकी कंपनी सेपरेट रहे रखी जाए, सो that कोई भी इन्वेस्टर, जिस भी टाइप के इन्वेस्टर हो, वो जिस बिजनेस में इन्वेस्ट करना चाहे आराम से ईजिली बिना किसी कॉम्प्लेक्शन के कर सके। उसी चीज़ के लिए जो दूसरी कंपनी है KPIT, वो इंजीनियरिंग से रिलेटेड सर्विसेज देते थे या देते हैं, मोबिलिटी से रिगार्डिंग देते हैं, इसलिए उसको सेपरेट किया गया।
तो यहाँ तक अगर अभी आप तक समझ गए, अब जो आता है कि ये काम क्या करती है, एक लाइन में समझने की कोशिश करें, यहाँ पर आप इसको देख के समझ सकते हैं। KPIT technology जो है वो एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, एंगेज किसमें, computer programming, consultancy and related activity में। यहाँ ज़्यादा समझ में आया नहीं होगा, समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर एक इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर इंटीग्रेटेड ये पार्टनर है, या फिर ये कर ये अपने पार्टनर को इस इस तरह की सर्विसेज देती हैं। मेनली ये जो आईटी की सर्विसेज देती हैं वो ऑटो ऑटो जो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री है वहाँ पे ज़्यादा देती हैं। आप इस चीज़ को समझ पाएंगे। अगर हम ज़रा सा फोकस करें, इस कंपनी का फोकस कहाँ बना हुआ है, ऑटोमोटिव्स एंड मोबिलिटी के अंदर बना हुआ है एक चीज़। दूसरी अगर हम बात करें इनकी जो प्रेजेंस है वो सिर्फ इंडिया में नहीं, जर्मनी की बात करें, यूएस की बात करें, जापान, इंडिया, कोरिया, चाइना, हर जगह बना हुआ है। और जो इनका मेजर रेवेन्यू आता है वो जर्मनी से ही आता है। अब इसके बाद इस कंपनी के सर्विसेज की अगर बात कर लें तो आप यहाँ पे देख पाएंगे, पढ़ पाएंगे, समझ पाएंगे। सबसे पहले जो कंपनी सर्विस देती है ऑटोनोमस ड्राइविंग। जिस तरह के आजकल के हम ऑटो ड्राइविंग की चीज़ें आ चुकी हैं मार्केट में, ग्लोबल लेवल पर, इंडिया लेवल पर, वहाँ पर ये कंपनी अपनी आईटी सर्विसेज देती है। उसके बाद अगर हम बात करें electric and conventional power train, ये भी इनके सॉल्यूशन है। उसके बाद बात करें कनेक्टेड व्हीकल्स, मतलब व्हीकल भी जो भी होता है उसको पूरा डिजिटली कनेक्ट करने की जितने भी चीज़ें ज़रूरी ज़रूरी होते हैं, जैसे कि हम ड्राइवरलेस कार की बात करें, वहाँ पर भी इस कंपनी का काम निकल के आता है। उस तरह से डिज़ाइन किया कर किया जाता है, उस तरह से आईटी फंक्शन को मर्ज किया जाता है या फिर सर्विसेज दी जाती हैं। उसके बाद बात करें व्हीकल डायग्नोस्टिक्स और उसके बाद व्हीकल इंजीनियरिंग एंड डिज़ाइन, मतलब कंप्लीट जिस तरह से एक गाड़ी अगर चलती है ड्राइवरलेस या फिर उसको मोबिलिटी के फॉर्म में जितने भी आईटी सर्विसेज की ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर इस कंपनी की ज़रूरत पड़ती है या फिर सर्विसेज देते हैं। यही वो रीज़न था इसको बिरला सॉफ्ट से थोड़ा सा अलग करने का करने के पीछे का। एंड अगर हम बात करें, इसीलिए दोनों company as of now separately listed है। I am sure आप इसके बारे में अभी तक कुछ समझ पाए होंगे। अभी बात करें कंपनी ने रिटर्न कैसे दिया अपने इन्वेस्टर को, पिछले एक साल की अगर बात करें 366% के रिटर्न, जिसे आप काफ़ी अच्छा कहेंगे, अपने इन्वेस्टर को इसने ज़्यादा ही खुश किया। वहीं बात करें दो साल में two fifty four percent, two forty five sorry, it's humongous जिसे आप कह सकते हो। तीन साल की बात करें, आप ही ने देखा 2018 में कंपनी बनी थी, उसके बाद सेपरेट हुई तो उतना टाइम हुआ नहीं है, इसलिए वहाँ पे ज़ीरो है, बट इसने काफ़ी अच्छा काम किया है मीडियम टर्म में या फिर शॉर्ट रन की बात करें तो। आगे अगर हम बात करें इन रिटर्न को ड्राइव किसने किया है, वो आप यहाँ पर देख पाएंगे क्वार्टरली रिजल्ट के फॉर्म में। मार्च 21 से लेकर दिसंबर 21, यानी इस 21 का पूरे क्वार्टर का, चारों क्वार्टर के नंबर्स आपके सामने। अगर हम सेल्स से शुरुआत करें, ग्राफ के फॉर्म में पढ़ लीजिए, मार्च में था 540, फिर 567, उसके बाद आया जो 591, आपको कंटिन्यूसली सेल्स ऊपर जाते हुए दिखाई पड़ रही है, दिस इज़ गुड. वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट 88, 98, नेक्स्ट क्वार्टर 104, बड़ी जंप अगर नहीं दिखाई पड़ी तो कहीं आपको डिप या फिर इस तरह से जिगजैग बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ा, कंसिस्टेंसी दिखाई पड़ी धीरे ही से, दैट इज़ ग्रोथ. ग्रोथ ऐसी ही होती है और वही होनी भी चाहिए। वहीं बात करें नेट प्रॉफिट की, 52 यहाँ पे आप देख पाएंगे, देन 60, 65, 70। तो कुल मिला के क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी ने अच्छे नंबर पोस्ट किए हैं पूरे साल। इसके बाद अगर हम बात करें एक साल के बाद तो ठीक है, लेकिन कंपनी ने पिछले 18 से लेकर अभी तक की कैसे काम किया तो आप देख पाएंगे 18 में तो कंपनी बनी थी तो उसका डेटा यहाँ है, ज़्यादा है नहीं। हम बात करते हैं 19 से। 19 में अगर हम बात करें सेल्स तब भी था 641, अभी कहाँ पहुँच गई है आप यहाँ देख सकते हैं 2321 के आसपास, ऑल नंबर्स इन CR, तो दिस इज़ गुड. वहीं अगर हम बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट 92, 290, 404, अगेन दिस इज़ गुड. और अगर हम बात करें इसको ईयरली बेसिस पे 18 में अच्छा अच्छा काम किया ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लेवल पर भी, और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें 54, 148, 248, तो it's good, numbers are good. शायद आपको अच्छे लगे नहीं लगे, क्या लगता है आप प्लीज़ हमें बताइएगा कमेंट करके। बात करें इसके बाद शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर। शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख पाएंगे promoter, F I S, D I S and public का क्या यहाँ पर आपको इंटरेस्ट बनते हुए दिखाई पड़ रहा है। सबसे पहले अगर हम प्रमोटर की बात करें, मार्च से लेकर अभी तक यानी पिछले चारों क्वार्टर का डेटा आपके सामने है, 40, 40, 40, तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को इंटैक्ट रखा है, ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं की है। 50 से बिलो है, वो अपने आप में थोड़ा सा वीक है, अदरवाइज देखा जाए फिर 40 उनके पास अभी भी इंटैक्ट है। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें एफ आई एस की, ट्वेंटी, ट्वेंटी ऑलमोस्ट नाइन, ट्वेंटी वन के आसपास, 19, उसके बाद फिर 20 और अभी 21 38, तो कुल मिला के 20 के आसपास उन्होंने भी अपनी होल्डिंग को बना के रखे। एफ आई एस का ध्यान इस कंपनी के ऊपर है, वो जानते हैं कि जिस, जिस सेगमेंट के अंदर ये कंपनी काम करती है वो, वो सेगमेंट, उसकी डिमांड और उसकी मांग अभी ख़त्म नहीं हो रही, उसकी मांग जब शुरुआत हो रही ग्लोबल लेवल पर, इंडिया लेवल की बात करें अभी तो उसकी ज़्यादा, ज़्यादा उसके ऊपर ज़्यादा काम भी नहीं हो रहा है। ऐसे में इन कंपनीज़ को आने वाले टाइम में बेनिफिट होना ही है, या फिर इनकी ज़रूरत पड़नी है, या फिर ये डिमांड में रहने वाला है। इसीलिए स्मार्ट मनी पहले उस चीज़ को देखती है, बाद में रिटेल इन्वेस्टर देखता है। तो आप देख पाएंगे अगर हम बात करें डी I S की, तो डी I S के इंटरेस्ट की अगर हम बात करें 15, 14, 12 एंड 13, पिछले 2-3 क्वार्टर से ये जो ह्यूमंगस से हमने रिटर्न देखा था उस रिटर्न को बुक करने की तरफ इनका ध्यान हल्का सा बनते हुए आ रहा है, जो 15 फिर 14 फिर 12 फिर 13, बहुत ज़्यादा कम नहीं किया, इस क्वार्टर में वापस से बढ़ा है, आप यहाँ देख सकते हो, बट यहाँ से थोड़ा सा कम हुआ है। लेट्स सी नेक्स्ट क्वार्टर में 13 का जो आंकड़ा हमें दिखाई पड़ रहा है एज ऑफ नाउ, ये बढ़ता है या फिर कम होता है, फिर स्टेबल रहता है, let's see. But as of now share holding pattern की बात करें, F I S, D I S and promoter के पास मजबूत है, उतना वीक नहीं है। बाकी पब्लिक की बात करें, पब्लिक का भी इंटरेस्ट भरपूर बना हुआ है, आप यहाँ देख सकते हो 20 से लेकर 24 पहुंच चुका है। मार्च में पब्लिक के पास था 21 के आसपास, रफली बात कर लें 22 के आसपास अभी पहुंच गया है।
ट्वेंटी फाइव के आसपास। तो पब्लिक के पास भी इंटरेस्ट बना हुआ है। इसमें क्या अच्छी नहीं है वो अगर हम बात करें इसकी pledging, as of now promoter ने प्लेज रखे हैं 1.27%, इतनी होल्डिंग प्लेज रखी है। आप हैरान हो जाएंगे अगर हम बात करें 2020 में, ये जो आपको 1.27 दिखाई पड़ रहा है ये था 18%, यानी प्रमोटर के पास जितने शेयर थे उसमें से 18% उन्होंने प्लेज रखे थे। वो काफ़ी नेगेटिव हो जाता है किसी भी कंपनी के लिए। वहाँ से प्लेजिंग को कम करते करते 1.27 के आसपास आ चुके हैं। This is positive. तो आप समझ रहे हो जो इसके लिए नेगेटिव था है अभी, वो पॉजिटिव का काम कर रहा है। Let's see कि आने वाले टाइम में ये कैसे काम करते हैं, क्योंकि प्लेजिंग रखना अच्छी बात नहीं होती है एज एन इन्वेस्टर के लिए, फिर चाहे कंपनी कितनी अच्छी बात है, that depends कि हम एज एन इन्वेस्टर कितने एग्रेसिव हैं, कितने रिस्क टेकर हैं, या फिर हमारे क्या रूल्स हैं। I am sure कि आपके भी कोई रूल्स होंगे, कुछ पैरामीटर होंगे, कुछ तो होगा जिसके बेसिस पर आप इन्वेस्ट करते होंगे, कंपनी को सेलेक्ट और रिजेक्ट करते होंगे। तो इसके बाद अगर हम बात करें F I S D I S ने इन्वेस्ट किया हुआ है, म्यूचुअल फंड की भी बात कर लें, चार टॉप के म्यूचुअल फंड आपके सामने है। पहले फंड की अगर हम बात करें जिन्होंने इन्वेस्ट किया है, Union small cap fund direct growth, रफली बात करें चार परसेंट के आसपास की उनकी होल्डिंग है। Nippon India small cap fund direct growth तीन के आसपास, L N T emerging business fund direct growth और उसके बाद एक्सिस स्मॉल कैप। ये वो टॉप के चार फंड हैं जिन्होंने एज ऑफ now इस कंपनी में इन्वेस्ट किया हुआ है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है अभी तक तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा ज़रूर, अपने कुछ फैमिली या फिर फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा कि यहाँ पर आपको डिटेल एनालिसिस मिलते रहती है डेली बेसिस पे। आप उन्हें भी बताएंगे तो शायद उनकी भी कुछ नॉलेज बढ़ेगी या फिर कुछ सीख पाएंगे। अगर हम बात करें इसके बाद आर ओ ई और आर ओ सी का कैसा है इस कंपनी का, वो आप यहाँ पर देख सकते हो। जैसे कि हमने देखा तीन, इसको पाँच साल हुआ नहीं है तो वहाँ पर ज़ीरो है। हम तीन साल की बात कर लेते हैं। जो ग्रीन में है आप चाहे तो यहाँ पढ़ लीजिए, आप चाहे तो इधर देख लीजिए। इसका आर ओ ई पिछले तीन साल में है फिफ्टीन और उसका टेन। देखा जाए तो बीस से ऊपर हो तो अच्छी बात होती है, कई बार हम इसको बोल चुके हैं, बट अभी क्या है ये उस एवरेज, एवरेज की कैटेगरी में है, पिछले एक साल में तो दस के आसपास है। तो आर ओ ई थोड़ा सा पुअर दिखाई पड़ रहा है। यस, उसमें कोई डाउट नहीं है, जो है अनबायस्ड वे में आपके सामने। आखिरी में जब आप वीडियो खत्म करेंगे आप अपना डिसीजन खुद ही बनाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें इसके आर ओ सी के सिक्सटीन टू इलेवन के आसपास, जो फिफ्टीन सिक्सटीन तब भी एवरेज की कैटेगरी में आता है, टेन के आसपास थोड़ा थोड़ा पुअर है। तो यहाँ पर इसके R O E R O C थोड़ा सा पुअर दिखाई पड़ रहा है। यही चीज़ अगर हम इसके सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें पिछले एक साल में वैसी नहीं रही है। ऑल ग्रोथ की हम बात करें, नंबर्स तो आपको दिखाई पड़ा, वहाँ पर हम परसेंटेज के फॉर्म में बात कर रहे थे कि कितना, वो हमने नंबर्स के फॉर्म में भी देखा कि बढ़ रहे हैं धीरे धीरे से, लेकिन वह वैसी जंप हमें नहीं देखने को मिल रही है। इसके बाद बात करते हैं कंपनी का डेट। प्लेजिंग और डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हर कंपनी को फाइंड आउट करने के लिए, सेलेक्ट करने के लिए। तो जीरो डेट है, ज़रा सा है, नेग्लिजिबल कह सकते हो। कितना डेट है, थ्री पॉइंट वन तीन थ्री के आसपास, यानी तीन करोड़ के आसपास का डेट है। कैश की बात करें तीन सौ आठ करोड़ के आसपास का इतना कैश है। तो कंपनी आराम से चाहे जब चाहे इसको, इस कैश, इस डेट को क्लियर कर सकती है। तो कंपनी का इनफ है, तो इसीलिए इसको debt free company as of now कह सकते हैं।
इन सब के बाद इसके वैल्यूएशन के ऊपर बात करते हैं। आज के ट्रेडिंग डे के बाद डिलीवरी जो डिलीवरी जो हुई है इस शेयर में 52% की हुई है। और अगर हम बात करें इंडस्ट्री पी तो 52 पहले ये देख लेते हैं, ये अपने आप में अच्छा नंबर है, ठीक ठाक अच्छा है, ऐसे अच्छा कहेंगे आप। उसके बाद इंडस्ट्री पी है 41 के आसपास और ये स्टॉक का पी चल रहा है 80 के आसपास। तो वहाँ से आपको डबल डबल के प्राइस पे अभी ये शेयर आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। हमने जो नंबर लिया कंसोलिडेटेड बेसिस पर लिया हुआ है, तो ये तो अपने इंडस्ट्री पी से ज़्यादा है। अगर हम इसको देखने की कोशिश करें, लीडर भी, अगर हम आईटी सेक्टर की बात करें, लीडर भी इतना ऊपर नहीं है, वो भी अपने इंडस्ट्री पी के आसपास है। ये एक थोड़ा सा आपको इसके ऊपर ध्यान देना ज़रूरी हो जाता है। दूसरे लेकिन दूसरी चीज़ ये बात करें, हायर पी का मतलब हमेशा ये नहीं होता ओवर वैल्यूड है, और जैसे कि लो पी का मतलब ये नहीं कि अंडर वैल्यूड है बस ले ही लो, ये भी चीज़ कंसेप्ट नहीं होते, आप इस चीज़ को जानते होंगे। ईपीएस की बात करें, ये भी पुअर है, इसका 7.8 के आसपास है, और डिविडेंड यील्ड 0.24%, यानी डिविडेंड यील्ड कंपनी देती है, कम देती है। तो क्या क्या चीज़, एक तो प्लेजिंग की बात उतनी ठीक नहीं लगी, और इसके बाद अगर हम इसके R O E R O C उतनी ठीक नहीं है as of now, sales growth profit growth भी उतनी अच्छी नहीं है परसेंटेज के फॉर्म में हम बात करें, ईपीएस भी पुअर दिखाई पड़ रहा है, और बाकी इसका पी भी। तो आपको क्या करना है, कई सारी चीज़ें हमने इसके अच्छी बातें रखी, कंपनी कैसे फॉर्म हुई ये भी हमने इसके सामने इसमें डिस्कस किया, क्या चीज़ नहीं दिखा रहा वो भी, क्या चीज़ ज़्यादा ठीक नहीं लग रहा वो भी हमने डिस्कस किया। बाकी आपको अपनी राय बनानी है, इसके बाद भी कुछ कन्फ्यूज़न है आप हमें बता सकते हैं। इस वीडियो में हमने कई सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की। बाकी सारे important links, detail, join button आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा लर्निंग हमसे सीखना चाहते हैं, फिर हमारे और भी क्लोज आना चाहते हैं तो। Thank you so much.